हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Redmi A3x phone में आप लोग developer option को कैसे on कर सकते हो। अगर आपके पास एक Redmi A3x phone है और इस फ़ोन में जो आपको developer option को लाना है, अगर आपके फ़ोन में आपको developer option नहीं मिल रहा है गाइस, और आपको पता ही होगा developer mode में कितने सारे सेटिंग्स होते हैं, अगर आपको उन सेटिंग्स को यूज़ करना है या किसी किसी सेटिंग्स में आपको कुछ चेंजेस वगैरह करने हैं लेकिन आपके आपके फ़ोन में developer option नहीं मिल रहा है, तो कैसे आप लोग developer option को एक्टिवेट कर सकते हो, आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा गाइस आप लोगों को। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। developer mode को एक्टिवेट करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस अबाउट फ़ोन का। ये तो एकदम नीचे मिल सकते हैं या तो एकदम ऊपर मिल सकते हैं। तो आपको अबाउट फ़ोन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऑल स्पेक्स का, तो आपको इस ऑल स्पेक्स पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा नीचे ही एक ऑप्शन मिलेगा एम आई यू आई वर्सन का, और आपको इस एम आई यू आई वर्सन पे सात बार लगातार टैप करना है। कैसे करना है गाइस, देख सकते हैं एम आई यू आई वर्सन, इस पर हम ऐसे नॉन स्टॉप क्लिक करते जाएंगे। जब आप लोग नॉन स्टॉप क्लिक करते जाओगे तो आपके फ़ोन में ऑप्शन आएगा you are now a developer, आपका developer mode activate हो चुका है। अभी आपको सेटिंग्स में आना है और नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है। नीचे मिलता है गाइस एडिशनल सेटिंग्स का ऑप्शन, एडिशनल सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे, थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको मिलेगा developer option. देख सकते हैं यहाँ पर एक्टिवेट हो चुका है और सेटिंग्स वगैरह भी अभी यूज़ कर पाएंगे। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Redmi A3x phone में developer option को on कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।